चाहे बच्चे हैं चाहे बड़े हैं, ये बीमारी तो बीमारी है और ये भी एक नसों की रुकावट है। फिर ये धीरे धीरे नसें रुक जाती हैं, खून का संचार पूरा नहीं होता तो एकदम बच्चे को हार्ट अटैक बढ़ जाता है। आपने देखा बहुत से आदमी जिम भी करते हैं, बहुत सी वर्कआउट करते हैं, फिर भी उनको हार्ट में एकदम ब्लॉकेज आ जाती है। क्योंकि दोस्तों जो जिम का जो पैटर्न है वो बिल्कुल अलग है और योग का, प्राकृतिक चिकित्सा का, आयुर्वेद का पैटर्न बिल्कुल अलग है। आपने देखा होगा साउथ के भी मतलब बहुत ही अच्छे सुपरस्टार है, वो जिम में ही उनकी एकदम डेथ होगी, उम्र भी कोई ज़्यादा नहीं थी। आपने ये देख भी लिया और सुन भी लिया, आप सब जानते भी हैं। तो आप ये सोचो कि मैं जिम कर रहा हूँ और मैं ठीक रहूँगा, ऐसा नहीं है दोस्तों, क्योंकि मेन बीमारी है नसों की रुकावट। जब तक आप अपनी नसों को सही तरीके से नहीं खोलोगे तो रोग गंभीर हो सकता है, कोई इसमें कोई शक की बात नहीं है। ऑयली चीज़ें खाते हैं और वर्कआउट बहुत ही कम करते हैं तो रोग आ जाता है। कई आदमी क्या होता है वर्कआउट भी बहुत करते हैं लेकिन पिज़्ज़ा वीज़ा खाते हैं, और कई आदमी वर्कआउट भी बहुत करते हैं, पिज़्ज़ा वीज़ा बिल्कुल भी नहीं खाते, उनको भी रोग आ जाता है। उनका कारण क्या है? टेंशन। वो टेंशन के कारण फिर ये रोग आ जाता है। फिर क्या होता है, दिल धक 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 करने लग जाता है। जब टेंशन आदमी को बनी रहेगी तो भी रोग हो जाएगा। बहुत से आदमी बहुत कह रहे हैं मैं पाँच किलोमीटर सैर करता हूँ, चाय मैं पीता नहीं हूँ, मैदा की कोई चीज़ खाता नहीं हूँ, तली हुई चीज़ मैंने कई कई साल से खाई नहीं है, हर चीज़ को पानी को भी छान के पीता हूँ, तो उसको भी रोग आ जाता है। वो कब आता है? जब उसको टेंशन होने लग जाती है तो, तो भी रोग आ जाएगा। इन सब का जो मेन उपाय है दोस्तों, नसों में ब्लॉकेज है। बस ये सोचो, जब नसों में धीरे धीरे ब्लॉकेज आने लग जाएगी तो रोग आ जाएगा। आपने एक ही काम करना है, सिर्फ अपनी नसों को खोलना है। जैसे जैसे आप नसों को खोलोगे आराम पड़ेगा। और जिनको भी हार्ट जैसी बीमारी आ गई है तो क्या करें, पान, अदरक, प्याज और लहसुन, ये मैं एक बार दिखा भी देता हूँ, चाहे बच्चा हो चाहे बड़ा हो, ये जूस पी ले। जैसे प्याज ले ले, यानी ओनियन होता है, जो कांदा भी बोल देते हैं, कई जगह अलग अलग इसके नाम होते हैं। तो ये प्याज है, मैं दिखा भी दिया आपको। इसको छील के इसका जूस निकालें, ये देख लो एक बार, मतलब ये ये लहसुन है, जो गार्लिक भी बोल देते हैं, लहसुन भी है, इसके अलग अलग मतलब नाम है। तो ये लहसुन है, यानी एक पूरा लहसुन इसमें डाल दे, इसका जूस निकालना आपने। फिर ये अदरक है, ये अदरक है, ये देख लो अब इसको, और इसको अलग अलग भाषाओं में अलग अलग बोल जाती, इसलिए मैंने दिखा भी दिया। पूरी एक अदरक डाल कर, और पान के पत्ते, पान जो खाते हैं वो पान के पत्ते पाँच सात, और आमा हल्दी जो हरे वाली हल्दी होती है, जिसे मतलब पीली पीली होती है, ये पान के पत्ते, इसका जूस निकालें और इसमें एक कप गर्म पानी डालें उबलता हुआ। ये देख लो आप, जूस निकल जाएगा।
इसमें एक कप गर्म पानी डालें और इससे इसको आप पियेंगे तो बहुत ही अच्छा है। इसमें फिर एक कप गर्म पानी डालें, उबलता हुआ छान के, मतलब इसको फिर छानना नहीं है, ये ऐसे ही आपने जर्नल पीना। जिसको हार्ट की ज़्यादा ब्लॉकेज हो तो तीन बार पी ले, नहीं तो दो बार ज़रूर पिए। या कोई भी नसों में आपको रुकावट है कहीं पे भी है, और साथ में आयुर्वेदिक का कोर्स करें, क्योंकि आयुर्वेदिक में जो नसों का खोलने का कोर्स है, क्योंकि ब्लॉकेज ज़्यादा हो जाती है तो ज़रूर करें, तो आपको ऑपरेशन से बच सकते हो। मैं तो ये कह रहा हूँ, जो बड़ी बीमारी आपको आ रही है, एकदम हार्ट अटैक जो पड़ने वाला है, उससे यार ये वाली आप मुद्रा लगाओ, और हार्ट की प्रॉब्लम है तो ये वाली आप मुद्रा देख लें एक बार अच्छी तरह। ये देखो, ये पूरी उंगली है, पहले ही उंगली को यहाँ पर लगाए, फिर इनको यहाँ पे, इसको कम से कम तीस मिनट आपने लगाना है, मतलब तीस मिनट लगा कर रखें। आपको हार्ट में थोड़ा थोड़ा दर्द हो रहा है, हल्का हल्का दर्द महसूस हो रहा है, चुभक हो रही है, चब चब हो रही है, या घबराहट होने लग गई है, पसीना आपको आने लग गया हार्ट में एकदम में, या पूरे शरीर में ये पूरा हाथ तो एकदम कई बार रात को मतलब हार्ट की बीमारी हो जाती है, हार्ट अटैक पड़ने लग जाता है, तो तुरंत तो ये जूस पी ले, या ना हो तो खाली लहसुन का ही जूस पी ले निकाल कर, या लहसुन को पानी में या दूध में उबाल कर आप तुरंत पियेंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। क्योंकि लहसुन क्या करता है, नसों को खोलने में मदद करता है। तब मान लो पसीना आ जाता है, एकदम हार्ट की बीमारी आ जाती है, क्योंकि सुबह सुबह आती है, तो तुरंत ये वाली मुद्रा लगाएँ। और मैं कह रहा हूँ जल्दी से फिर नसों का खोलने का कोर्स ज़रूर करें, वो आयुर्वेदिक डॉक्टरों से सलाह लेकर अपना कोर्स मंगाएँ, क्योंकि बीमारी कितनी है कितनी नहीं है वो उसके हिसाब से फिर बताते हैं। जब तक आप नसों को नहीं खोलोगे दोस्तों आराम नहीं पड़ेगा। इसलिए मैं तो कह रहा हूँ कोई भी आपको बड़ा रोग नहीं होता, सिर्फ रोग होता है नसों की रुकावट। जब आप नसों को खोल लोगे तो बड़े से बड़े रोग को हरा दोगे। ये जो हार्ट का ऑपरेशन होता है ये होता है, शायद आपको ना कराना पड़े।
बंसल जी, ये तो बात हुई हार्ट स्ट्रोक को लेकर। कई बार ऐसी स्थिति आ जाती है कि नसें एक के ऊपर एक चढ़ जाती है, जिन्हें क्रैम्प्स भी बोला जाता है, बांटे आने शुरू हो जाते हैं और धीरे धीरे वो प्रॉब्लम्स जो होती हैं बड़े रोग में तब्दील हो जाती हैं।
देखो बाइटे आना यानी नस पर नस चढ़ जाना, पर पैर इधर से उधर नहीं होता। कई बार क्या होता है, कमजोरी नसों में रुकावट बहुत होती है। जब रुकावट होती है तो यार, और मैं तो कह रहा हूँ ये आपको जैसे घुटनों में दर्द है या एड़ी में दर्द है, ये कोई बीमारी नहीं है, ये सिर्फ नसों की रुकावट है। मैं एक बार पैर दिखाना चाहता हूँ। देखो इस लेडीज़ का कैसी बीमारी थी, कैसा पैर था, एक बार पहले देख लो। ये पैर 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 देखो, देखो <clears throat> ये कितना सुंदर पैर है फिर भी, लेकिन ये क्या है कि नसों में रुकावट आनी स्टार्ट होगी। देखो धीरे धीरे देख लो, ये धीरे, ये देखो नसों में ये पहले रुकावट थी, लेकिन इन्होंने क्या हुआ, कहना हमारा मानना नहीं, इलाज कराया नहीं, तो एलोपैथी में इलाज रहा, क्योंकि थोड़ा सा नसों का खोलने का कोर्स हमारा हल्का सा महँगा था, महँगा था तो इन्होंने कराया नहीं। ये देख लो आप पैर देख लो इनका, क्योंकि ये पहले आई थी हमारे पास। फिर एक साल के बाद इनका क्या हुआ मैं वो दिखाता हूँ दोस्तों। पहले ये देख लो, पैर देख लो ध्यान से, एक साल के बाद इनके देखो पैरों का क्या हाल हुआ। पहले तो नसें नीली नीली थी, ये देखो फिर ये पूरी नसें ब्लॉक होती चली गई और इनके पैरों का क्या हाल हो गया। देख लो दोस्तों, ये देख लो, ये देख लो आप, ये मतलब सारी नसें इनकी ब्लॉक होगी। मैंने कहा था ये नसों की रुकावट है, आपको सारी नसें जब ब्लॉक हो जाएंगी तो हालत बुरी होगी। पहले मैं उस पैर को फिर दिखा रहा हूँ, देखो कितना सुंदर पैर था और कितना लाल हो गया। पहले एक बार फिर दिखाओ, सिर्फ कहाँ थी ये देखो नसों की ये हल्की हल्की ब्लॉक की चल रही थी। देखो ये देख रहे हो आप, ये देखो, ये, ये देखो, ये नीली न, ये ब्लॉक थी, ये देखो नीली नसें थी, ये पहले हल्की ब्लॉक थी। जब ये ब्लॉक थी तो मैंने कहा जी आप नसों का खोलने का कोर्स करो तो तब आराम पड़ेगा, नहीं तो नहीं पड़ेगा। ये देखो पहले धीरे धीरे कहीं कहीं निशान देखो आप, लाल लाल है, कहीं कहीं निशान थे। मैंने कहा जी ये धीरे धीरे बीमारी और बढ़ जाएगी अगर आप वक्त रहते। लेकिन कई बार क्या होता है, आदमी की कई परिस्थितियाँ होती हैं, महंगे के चक्कर में इन्होंने इलाज ना कर, महंगा भी नहीं था, सस्ता इलाज था, लेकिन एलोपैथी से थोड़ा सा मतलब महंगा था दोस्तों। तो इनकी फिर क्या स्थिति होगी अब मैं फिर दिखाता हूँ। और कितने दिन में, सिर्फ एक साल के अंदर, एक साल के अंदर फिर ये स्थिति इनकी होगी। ये पैर वो देखो कितने सुंदर पैर थे, देख लो अब क्या होगा। वो नसें देखो नीली थी, वो सारी काला पड़ गया। वो पहले पहले हल्का हल्का जो निशान थे वो बिल्कुल काले पड़ गए। फिर ये हमारे पास आई, बोली अब मैं क्या करूँ। मैंने कहा देखो आपने सारे इलाज करा लिया, एलोपैथी भी करा लिया, होम्योपैथी भी करा लिया, आयुर्वेदिक भी करा लिया, तो ये क्या होता है, वही मैं कह रहा हूँ दुनिया को वक्त रहते आप इलाज कराएं। ये सिर्फ किसकी रुकावट हुई, नसों की रुकावट हुई। जब आप नसों की रुकावट हो जाती है, देखो एक पतली लेडीज़ का भी दिखाता हूँ मैं, अब पैर सांप की तरह हो जाता, नसें ब्लॉक हो जाती हैं। आपको रोग गंभीर ना हो दोस्तों, इसलिए वक्त रहते अपनी नसों को खोल लें। जब तक आप नसों को नहीं खोलोगे, कितना भी इन पर तेल वेल लगाते रहो ना ही आराम पड़ेगा। अब देखो यही करी मैं तेल की इतनी मालिश करती हूँ, मैंने तो इतने महंगे महंगे तेल ले लिए, ये ले लिया, मेरे को दस पैसे आराम नहीं है। क्यों नहीं आएगा? जब तक नसें नहीं खुलेंगी तो आराम नहीं पड़ेगा। तेल तो लत है, उल्टे कर दो तेल को, लत लत हो जाती है, तो ये तो लत पड़ेगी। अब देखो ये देखो ना नसें कैसी होगी, सांप की तरह, जैसे सांप नहीं होता ऐसे। तो ये क्या होता है, ये नसों की रुकावट है। जब तक आप ये फिर नस पर नस चढ़ जाती है, इसे बाइटे कह देते हैं, फिर पैर नहीं रखा जाता, इसको इतना दर्द होता है, लेडीज करी मैं तड़फ जाती हूँ, तड़फ जाती हूँ, मेरे को इंजेक्शन लगता है तभी आराम पड़ता, नहीं तो आराम ही नहीं पड़ता। अब कितना पतली सी है, सूखी सी आपने देख लिया दोस्तों। ये सिर्फ एक ही बीमारी है, सिर्फ नसों की रुकावट है। बस आप अपनी नसों की रुकावट को खोलें। और आयुर्वेद में नसों को खोलने का हम कोर्स कराते हैं। हम हमने कहा जी शरीर में सिर्फ रोग होता है नसों की रुकावट। जब आप नसों की रुकावट खोलोगे तो जो घुटने में दर्द है, एड़ी में आपके दर्द है, पैरों में पिंडलियों में दर्द रहता है, पिंडलियाँ दबवाने को मन करता है, तो आराम पड़ेगा। किसी का हिप्स ज्वाइंट्स खराब हो जाता है, मतलब नीचे तक जाता ही नहीं है। कईयों का एल फोर, एल फाइव और एस वन में डिफेक्ट आ जाता है, यानी जो स्लिप डिस्क हो जाती है, तो उसका ऑपरेशन तो लास्ट स्टेज है। वो वक्त रहते अगर नसों को खोल लें तो उसमें भी आराम, क्योंकि पूरे पैर में सुनपन आने लग जाता है जब जिनको स्लिप डिस्क हो जाती है, यानी एल फोर, एल फाइव और एस वन में डिफेक्ट आ जाता है, पूरे कमर में दर्द रहता है नीचे के, फिर वो नीचे तक पैर में दर्द आता रहता है धीरे धीरे, तो उसका एक ही बहुत ही अच्छा इलाज है, किसी भी अच्छे आयुर्वेदिक डॉक्टरों से नसों का खोलने का कोर्स करें। जब आपकी नसें खुलेंगी तो धीरे धीरे पैरों में जो सुनपन आता है, जो दर्द रहता है, जो भयंकर दर्द रहता है, उसमें आराम पड़ेगा। तेल लगाने से आराम नहीं पड़ेगा इतना। हाँ, जब आपकी नसें खुलेंगी और तेल लगाएंगे, तेल की मालिश करेंगे तो और अच्छा लाभ मिलेगा, फिर वो सोने पर सुहागा हो जाएगा। कई बार क्या होता है कि आदमी वक्त रहते इलाज नहीं करता, वो बीमारी फिर बढ़ती रहती है, फिर डॉक्टर ऑपरेशन बोल देते हैं। देखो ये varicose veins की शिकायत थी, इन्हीं की नसें ब्लॉक थी, मैं आदमी का ही पैर दिखाता हूँ ये कैसा हो गया। अब ये एक बार देख लें इस पैर को, ये वेरिकोस का पैर इतना काला पड़ गया, काटने तक की नौबत आ जाती है। अब देखो ये धीरे धीरे ये varicose veins हुई थी, नसें रुकी थी, ये पैर कैसा हो गया, काला, बिल्कुल काला पड़ गया। ये क्यों पड़ा? ये नसों की रुकावट के कारण पड़ा। जब नसें रुक जाती हैं तो ये पूरा काला हो जाता है दोस्तों। इसलिए आपको एक ही काम करना है, अपनी नसों को खोल लें। जब तक आप अपनी नसों को नहीं खोलोगे आराम नहीं पड़ेगा। कितना भी इलाज कराते रहो, कहीं से भी पेन किलर खाते रहो, कुछ टाइम के लिए आराम पड़ेगा, फिर बीमारी हो जाएगी, तो सुनपन आएगा। इसलिए आप वक्त रहते नसों का खोलने का कोर्स करो। और योग में क्या करना आपने, जिनको भी ये नसों की रुकावट दर्द, पैर ऊपर करें, हिप्स पर दीवार लगाएं, ये देख लें, ये एक बार आसन देख लें, एक बार पैर ऊपर करें, इसकी दो क्रियाएं होती हैं। ये कम से कम 40 मिनट आपने करना, कितने मिनट? 40 मिनट, यानी 40 मिनट तक इस आसन को करना है, सुबह, दोपहर और शाम को। अगर ज़्यादा तकलीफ और किसी अच्छे योगाचार्य की देख रेख में करेंगे तो और अच्छा लाभ मिलेगा आपको।